नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Vardhanam Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं आपका दोस्त उत्कर्ष आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म Vardhanam Academy पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की आपकी current affairs की क्लास। सुबह साढ़े पांच बजे हम लोग मिलते हैं और बिल्कुल बिल्कुल तरीके से मिलिए आप मेरे साथ, शेयर कर दीजिए अपने सभी साथियों को। आप सभी का स्वागत है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने क्लास में, current affairs के क्लास में, जहां हम लोग साथ current affairs के साथ साथ हम लोग स्टैटिक जीके के ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान दे देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं आपका ये जो बैच है ना, जो इंपॉर्टेंट बैच है, पेट प्रहार बैच, जो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आप चाहते हैं यूपी ट्रिपल एस सी पेट को क्वालिफाई करना और उसके बाद फिर लेखपाल बन के खटिया तोड़ना, तो बिल्कुल आपके पास ये मौका है। Vardhanam Academy को ज्वाइन कीजिए और पेट प्रहार 2.0 के साथ अपनी तैयारी को और मजबूत कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हुए देख लेते हैं आपके कल के क्लासेस को, जो आप लोगों ने, हम लोगों ने कल पढ़ा था। उसके तहत हम लोग देख रहे हैं अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत देश भर में 508 नए रेलवे स्टेशन बनाए जाएंगे। सीधी सी बात है, बनाए जाएंगे इन the sense कि उनका आधुनिकीकरण किया जाएगा, यानी उनको पुनर्विकसित किया जाएगा, पुनरुद्धार किया जाएगा उनका। कितने स्टेशनों का? 508 स्टेशनों का। हम लोग ने कल इसके विषय में डिटेल से चर्चा करी थी। अदिति स्वामी जी की बात कर रहे थे हम लोग, तो अदिति स्वामी जी विश्व चैंपियन बनी है सबसे कम उम्र की सीनियर लेवल में। उसके पहले इन्होंने आपका वर्ल्ड चैंपियनशिप भी जीती थी जो कि जूनियर लेवल की थी। उसके बाद की अगर हम लोग बात करें, लोकसभा सचिवालय ने राहुल गांधी जी की आपकी लोकसभा की सदस्यता को बहाल कर दिया है। और ये क्यों गायब थे, एक सौ सैंतीस दिन क्यों गायब थे? क्योंकि इन्होंने गुजरात पे एक इनका केस हो गया था गुजरात के अंदर सूरत हाई कोर्ट में, तो वहां पे इन्होंने इनके ऊपर क्या केस बना था? ये केस बना था कि इन्होंने मोदी जो सरनेम है, बेसिकली जो तेली एक प्रकार की जाति होती है मोदी करके, तो उन्होंने उनको गाली दी थी, ऐसा कहना है उस व्यक्ति का जिन्होंने इनके ऊपर केस किया था। और वो व्यक्ति कौन है? वो भी बीजेपी से ही संबंधित हैं, उन्होंने वो गुजरात से ही हैं। तो अब बात कर लेते हैं तिलक वर्मा पुरुषों में टी ट्वेंटी I में इतिहास में सबसे युवा बल्लेबाज बन चुके हैं, दूसरे सबसे युवा बल्लेबाज बन चुके हैं जिन्होंने अर्धशतक लगाया था। अगर बात करें कौन कितनी उम्र में लगाया है, तो लगभग 20 साल की उम्र में लगाया है। और हम लोगों ने बात करी थी शुभमन गिल की। शुभमन गिल कौन है भाई? शुभमन गिल आपके वो व्यक्ति हैं जिन्होंने आपका तीनों फॉर्मेट में शतक लगाने वाला सबसे युवा खिलाड़ी है। क्लियर बात है। कौन? टेस्ट में भी, टी ट्वेंटी I में भी, और उसके बाद आपका 50-50 मैच में भी आपका शतक लगाने वाले खिलाड़ी हैं आपके शुभमन गिल। तेरहवीं ब्रिक्स व्यापार मीटिंग की बैठक में भारत की ओर से कौन गए हैं? तो तेरहवीं व्यापार बैठक में जो कौन गया है? पीयूष गोयल जी गए हैं। और ब्रिक्स क्या है? बी आर आई सी एस यानी ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका बाद में जुड़ा है, इससे पहले ये ब्रिक हुआ करता था। ये क्या है भाई बेसिकली ये इन पाँच देशों का एक संगठन है जहाँ पे ये लोग कई सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भारतीय टीम का नेतृत्व कौन करेंगे? तो 28 28 खिलाड़ी जा रहे हैं। कितने खिलाड़ी जा रहे हैं भाई? 28 खिलाड़ी जा रहे हैं। और 28 खिलाड़ी और टोटल कुल कितने लोग जा रहे हैं? कुल 42 लोग, कुल 42 लोग जा रहे हैं आपके कहाँ पे? बुडापेस्ट में होने वाली आपका एसी विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आईआईटी हैदराबाद काठमांडू विश्वविद्यालय के साथ मिलकर पीएचडी के एक संयुक्त डॉक्टरेट कार्यक्रम जेडीपी शुरू करेगा। ठीक है, कौन कौन? आईआईटी हैदराबाद और उसके बाद आपका काठमांडू विश्वविद्यालय। इतना याद रखना, काठमांडू की बात आई है तो लुम्बिनी के अंदर बौद्ध विरासत का भी शुरुआत कर दी गई है नेपाल सरकार के द्वारा और भारत सरकार के इनिशिएटिव के साथ। आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत नेट प्रोजेक्ट के तहत गांवों में ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए 1.39 लाख करोड़ रुपए की मंजूरी दिया है और अभी तक कितने गाँव में आपका फाइबर नेटवर्क बिछ चुका है, यानी इंटरनेट बिछ चुका है, तो वो हो जाएगा 1.94 लाख आपका गाँव है जिसमें ये फाइबर नेट्स बिछ चुके हैं। आगे बात करते हुए उससे पहले मैं आपको बता दूँ फाइव डबल नाइन आपका यूजी पेट के लिए भी है, यूपी ट्रिपल एस सी। अगर आप पेट की तैयारी नहीं कर रहे हो, सोच रहे हो लेखपाल बन के क्या ही कर लेंगे, पुलिस बनने में ज्यादा मजा है, तो बिल्कुल मिशन खाकी 2.0 के साथ जुड़कर आप अपने इस सपने को पूरा कर सकते हो। अगर आप वर्दी हो तो आपको वर्दी जरूर मिल जाएगी। अंग्रेजी वाला वर्दी और हिंदी वाला वर्दी दोनों अलग-अलग चीज। आगे बढ़ते हुए देख लेते हैं कुछ ऐसी चीजें जो हमसे कल मिस हो गई या आज के अपने इस सेगमेंट में जगह नहीं बना पाई हैं, तो वो क्या है भाई? वो ये है कि आपका नेपाल की लुम्बिनी में भारतीय बौद्ध संस्कृति और विरासत केंद्र का निर्माण कार्य शुरू हुआ है। भारत वियतनाम संयुक्त व्यापार उप आयोग जेटीएससी के पाँचवें बैठक की नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। देखो नई दिल्ली में कई सारी चीजें आयोजित की जा चुकी हैं, जैसे आपका आदि महोत्सव हो गया, फूल महोत्सव हो गया, बाइक टैक्सी को बंद कर देना हो गया, उसके बाद पर कैपिटा इनकम का बढ़ना हो गया, उसके बाद आपका क्वाड की क्वाड की मीटिंग हो गई, उसके बाद आपकी एससीओ की विदेश मंत्री की बैठक हो गई, उसके बाद जी ट्वेंटी की विदेश मंत्री की बैठक हो गई, ये सारी चीजें। उसके बाद भारत जॉर्डन रक्षा समझौता हो गया, केन बेतवा लिंक परियोजना के ऊपर समझौता बैठक भी हो गई, है ना। कई सारी चीजें आपकी कहाँ पे हुई है, दिल्ली में हुआ है। दिल्ली आपका कहाँ है? दिल्ली आपका बेसिकली एक केंद्र शासित राज्य है जिसके पास विधान परिषद भी है, यानी उसके पास अपना मुख्यमंत्री भी है और प्लस वो केंद्र शासित राज्य भी है।
इसी के कारण ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर जो विवाद चल रहा था उसमें आपका राज्यसभा में वोटिंग हुई थी, जिसमें आपका ये अधिकार केंद्र सरकार के पास ही रहेगा ट्रांसफर और पोस्टिंग का। बेसिकली क्या हुआ था, कुछ महीनों पहले आपका यह इन्होंने आप सरकार ने यानी दिल्ली गवर्नमेंट ने आपका सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दायर की थी कि भाई ट्रांसफर और पोस्टिंग का अधिकार हमारे पास होना चाहिए ताकि हम राज्य को सुचारू रूप से चला सकें। तो इसके ऊपर आपका सुप्रीम कोर्ट ने इनको हामी भर दी थी, कहा था हाँ जी भाई चले जाओ। लेकिन जो केंद्र सरकार है उसने इसके ऊपर अध्यादेश ला दिया। अध्यादेश कब लाया जाता है आप सभी को पता होना चाहिए। अध्यादेश आपका तब लाया जाता है जब संसद कार्य में ना हो, यानी आपका कोई भी सत्र ना चल रहा हो। वर्तमान में आपका मानसून सत्र चल रहा है। अध्यादेश की जो अवधि होती है वो आपकी छह महीने की होती है। अगर छह महीने के अंदर अध्यादेश को कानूनी जामा नहीं पहनाया गया तो अध्यादेश नल एंड वाइड हो जाता है। तो अभी चलने, चलना शुरू हो चुका है आपका मानसून सत्र। उस मानसून सत्र के अंदर आपका क्या किया जा रहा है, उस मानसून सत्र के अंदर आपका इसको कानून बनाने के लिए बिल पेश किया गया। और केजरीवाल जी ने कहा था सभी अपने पा-, विपक्षी पार्टियों से समर्थन पाने के लिए कि इसको 2024 का सेमीफाइनल समझा जाए। चूंकि सेमीफाइनल वो हार चुके हैं, इसका मतलब राज्यसभा में भी ये बिल पास हो चुका है। अब सीधे जाएगा द्रौपदी मुर्मू जी के पास सिग्नेचर होने के लिए, और सीधी सी बात है सिग्नेचर होने में कोई समस्या नहीं होगी क्योंकि जो राष्ट्रपति है वो भी कहीं ना कहीं एनडीए की ही है। आगे की तरफ बात करते हुए बात कर लेते हैं, एक बार याद दिला दूं कि लोकसभा में आपके कौन चेयरपर्सन हो जाएंगे। लोकसभा में आपके चेयरपर्सन हो जाएंगे ओम बिरला जी। और उसके बाद अगर बात करें तो आपके राज्यसभा में कौन हो जाएंगे, उपराष्ट्रपति जो है आपके जगदीप धनखड़ जी। आगे की तरफ बात करते हुए देखते हैं फिल्म निर्माता सिद्दीकी का निधन हो गया। फिल्म निर्दा-, निर्माता सिद्दीकी का निधन हो गया, यानी डायरेक्टर हैं ये। इन्होंने कौन सी मूवी डायरेक्ट करी है जो बहुत ज्यादा फेमस है, तो इन्होंने जो एक मूवी है सलमान खान की, अ, नाम था उसका बॉडीगार्ड, बॉडीगार्ड जिसमें आपका करीना कपूर भी साथ में थी, अ, अपोजिट में। तो आप सोच सकते हैं कितनी बढ़िया मूवी थी वो, खैर। और उसके निर्माता थे सिद्दीकी साहब और उनका हाल ही में देहांत हो गया है। अभी हाल ही में हुए देहांत की अगर बात करें तो क्रिकेटर्स में सलीम दुरानी जी हो जाएंगे। उसके बाद आपके जो सीडीएस बिपिन रावत जी थे उनका निधन हो गया था, ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे। उसके बाद आपका और भी कई सारे लोगों का निधन हो गया था, जैसे तारिक फतेह साहब हो गए, उनका निधन हो गया था। ये सारे लोग हैं जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, जो आपके जरूरी हैं जानने के लिए। आगे बढ़ते हैं और मेरी माटी मेरा देश अभियान, मेरी माटी मेरा देश अभियान 9 अगस्त 2023 को शुरू किया गया। कब शुरू किया गया? मेरी माटी मेरा देश मेरी माटी मेरा देश अभियान कब शुरू किया गया? तो ये शुरू किया गया आपका 9 अगस्त को। संसद ने राष्ट्रीय नर्सिंग और मिडवाइफरी आयोग विधेयक 2023 और राष्ट्रीय दंत चिकित्सा आयोग विधेयक 2023 को पारित कर दिया। अभी हाल ही में आपका यह भी पारित हुआ है राष्ट्रीय नर्सिंग और मिडवाइफर आयोग विधेयक और राष्ट्रीय दंत चिकित्सा आयोग विधेयक 2023 भी इस यहाँ पे पारित हुआ है। क्लियर बात है? तो चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अंतरराष्ट्रीय व्हेलिंग आयोग, व्हेलिंग क्या, वो जो व्हेल्स होते हैं उनके लिए जो आयोग बनाया गया है वो क्या कर रहा है, ने मैक्सिको के संकटग्रस्त वेकिटा पोरपोइज, ये एक वेल की प्रजाति होती है, है ना, पोरपोइज, वेकिटा आपका साइंटिफिक नेम है और पोरपोइज उसका जो नेम है, के विलुप्त होने के चेतावनी जारी की है। मतलब उन्होंने कहा है कि भाई विलुप्त हो जाएगा, संभाल लो इसको। जैसे भारत में गिद्ध विलुप्त हो रहे हैं ना, और उनके संरक्षण के लिए क्या बनाया गया है आपको याद होना चाहिए, महाराजा किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र, जो कहाँ बनाया गया है, वो बनाया गया है महाराजा महाराजगंज में, जो कहाँ पड़ता है, गोरखपुर के अंदर, किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र महाराजागंज। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए देख लेते हैं अब आज के जो आपके प्रश्न हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। चलिए शुरू करते हैं आज के प्रश्नों को और देख लेते हैं आपका लेटेस्ट डेटा के अनुसार देश में बाघों की आबादी 2006 में 1411 से बढ़कर 2022 में कितनी हो गई है। तो एक बात तो याद आता है हमें, 2006 में हमारे पास कितने बाघ हुआ करते थे, 1411 बाघ हुआ करते थे। अब ये 2022 में कितनी हो गई है? बेसिकली अभी एक हाल ही में रिपोर्ट आई है जिसके अनुसार हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, जो कि 2022 के डाटा के हिसाब से है। तीन हजार, three thousand six hundred ninety seven, forty five thousand seven hundred fifty two, इसका आंकड़ा तो छूने में अभी बहुत साल लग जाएंगे। Five thousand one hundred fifty four, three thousand six hundred eighty two. चलिए आंसर दीजिए आप लोग बढ़िया तरीके से। हाँ जी भाई, राम राम। ठीक है, चलिए आंसर दीजिए। और आंसर देने में क्या समय लगा रहे हैं भाई, सीधी सी बात बताओ, है ना। किसके द्वारा ये रिपोर्ट लाई गई थी? भारतीय वन्य जीव संस्था के द्वारा ये रिपोर्ट लाई गई थी, है ना। भारतीय वन्य जीव संस्था के द्वारा रिपोर्ट लाई गई थी। लिख लेना अपने पास कॉपी में। अगर हम लोग बात करें सबसे ज्यादा आपका जो बाघ है वो कहाँ पे है, सबसे ज्यादा बाघ आपके एमपी में है। सबसे ज्यादा बाघ आपके कहाँ पे हैं, वो है एमपी के अंदर, लगभग 600 प्लस। उसके बाद की बात करें सेकंड नंबर पे कौन आएगा, वो आएगा कर्नाटका।
क्यों भाई? कितने आएँगे इसके पास? 563 प्लस। उसके बाद तीसरे नंबर पे आ जाएगा भाई आपके पास उत्तराखंड। कौन आ जाएगा भाई? उत्तराखंड। लगभग 560 प्लस चीतों के साथ ये है। भाई देखो 2022 की रिपोर्ट के हिसाब से है तो इसलिए प्लस लिखना आवश्यक है, क्योंकि हो सकता है साल भर में एक घटा या बढ़ा हो। हम उम्मीद करते हैं बढ़ा ही होगा, घटने के हम क्यों सोचें, ठीक है। चलिए, तो आपके पास क्या आंसर हो जाएगा? 3682 जो लेटेस्ट डाटा है 2022 के हिसाब से वो आपका होगा। अच्छा, अब एक मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई साहब हम इनकी गणना कैसे कर लेते हैं, इनकी गणना कैसे हो रही है भाई? हम क्या जंगल में जाके एक एक बाघ के ऊपर निशान लिख रहे हैं कि एक दो, तो इनकी गणना जैसे होती है, इनकी गणना बेसिकली कैमरा ट्रैप के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है? इनकी जो गणना होती है वो होती है कैमरा ट्रैप के द्वारा, ठीक है। कैमरा ट्रैप किया जाता है, सबको नोटिफाई किया जाता है, इंगित किया जाता है सबको अपने अपने लेवल पे कि हाँ भाई ये इसका नाम होगा, वो उसका नाम होगा, उस हिसाब से भाई आपका किया जाता है। और सबसे ज्यादा बाघ अभ्यारण्य भी कहाँ पे है भाई? एमपी में ही है, लगभग छह है ना, कान्हा और पन्ना टाइप। क्लियर। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज पचास विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज आपके कौन खिलाड़ी बने हैं? तो आपको पता होगा अभी हाल ही में आपका सबसे तेज पांच पचास विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो अभी आपके पास आंसर आना चाहिए तिलक वर्मा। तिलक वर्मा चूंकि बैट्समैन है, आपको याद होना चाहिए। और ये आपके सब दूसरे युवा बल्लेबाज, दूसरे युवा बल्लेबाज जिन्होंने क्या किया है? अर्धशतक मारा है। क्या किया है? अर्धशतक मारा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कुलदीप यादव, भुवनेश्वर कुमार, आरपी सिंह। आरपी सिंह और भुवनेश्वर कुमार और कुलदीप यादव भी जहां तक उत्तर प्रदेश के ही खिलाड़ी हैं। कुलदीप यादव के पास ये रिकॉर्ड है कि जो सबसे तेज 50 विकेट ले चुके हैं आपका किसमें? टी ट्वेंटी I में। अभी हाल ही में एक मैच हुआ था वेस्ट इंडीज के खिलाफ, तीसरा ओडीआई हुआ, तीसरा टी ट्वेंटी I हुआ था, जिसमें कुलदीप यादव ने तीन विकेट झटके थे और उस तीन विकेट के साथ आपके सबसे तेज गेंदबाज बन चुके हैं जो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में पचास विकेट ले चुके हैं। इससे पहले श्रीलंका के एक खिलाड़ी थे, उनके पास ये आपका अजंता मेंडिस थे, उनके पास आपका ये रिकॉर्ड हुआ करता था। उड़ीसा न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? उड़ीसा न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ ली है? तो आपको पता होना चाहिए आपके आपके आसपास के कुछ न्यायाधीशों के बारे में। जैसे आपको पता होना चाहिए जो आपके राजस्थान के हैं जस्टिस मसीह, वो आपके राजस्थान के हाई कोर्ट के हैं, हाई कोर्ट के जज हैं चीफ जस्टिस। देवेंद्र कुमार उपाध्याय जी की बात करें तो ये आपके कहाँ के हैं? मुंबई हाई कोर्ट के है ना, मुंबई क्या बॉम्बे बोला जाता है, Bombay high court, Bombay high court के चीफ जस्टिस हैं। धीरज सिंह ठाकुर जी की बात करें तो ये आपके आंध्र प्रदेश, किसके? आंध्र प्रदेश के आपके क्या हैं? आंध्र प्रदेश के आपके हाई, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। और उसके बाद अगर बात करें सुभाषिस तलपात्रा जी की, तो ये उड़ीसा के नए आपके मुख्य न्यायाधीश बने हैं। जस्टिस राजेश बिंदल जी की बात करें तो ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के हैं, ठीक है, इलाहाबाद हाई कोर्ट, ठीक है। बेसिकली प्रयागराज हो गया है नाम, लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट कहना ज्यादा सही लगता है। उसके बाद की अगर हम लोग बात करें, है ना, ये बॉम्बे हाई कोर्ट वाला भी हम इधर ही लिख दें ताकि कुछ और चीजें भी बता सकें, ठीक। ये कहाँ के हैं? बॉम्बे हाई कोर्ट। कौन भाई? देवेंद्र कुमार उपाध्याय जी। क्लियर है? चलो अगर हम लोग कुछ चीजों की और बात कर लें तो आपको याद होगा पहले सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, है ना, कौन हुआ करते थे? वो हुआ करते थे हरिलाल जयकिशन एच जे पुनिया जी, है ना, याद होगा। उसके बाद की अगर हम लोग बात करें आपका, आपका फीमेल, सुप्रीम कोर्ट की फीमेल कौन हुआ करती थी? फातिमा बीबी, फातिमा बीबी हुआ करती थी आपकी क्या, ये आपकी कहीं ना कहीं उसकी हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस हुआ करती थी। उसके बाद हाई कोर्ट की बात करें, पहली महिला, पहली महिला, क्योंकि पहले पुरुष का डाटा निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि बैक ऑफ द टाइम बहुत ज्यादा पीरियड चला जाता है, तो वो हो जाएंगी लीला सेठ। कौन हो जाएंगी? लीला सेठ, हिमाचल प्रदेश की लीला सेठ। उसके बाद अगर हम लोग बात करें सत्र न्यायालय की, सत्र कोर्ट की, तो सत्र न्यायालय में आपका कौन हो जाएंगे? वो हो जाएंगी अन्ना चांडी जी। कौन हो जाएंगी भाई? अन्ना चांडी जी। क्लियर बात है? इतनी चीजें आपको याद होनी चाहिए, मजे से सारी बातें याद हो जाएंगी तो अच्छा रहेगा। क्लियर बात है? चलिए आगे बढ़ते हुए देख लेते हैं हम लोग, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार संभाला है? किसने पदभार संभाला है भाई, जरा बताओ तो। चलो, किसने पदभार संभाला है? रवि सिन्हा, संजय कुमार अग्रवाल, जनार्दन प्रसाद या प्रवीण श्रीवास्तव जी ने। देखो रवि सिन्हा जी के बारे में आपको याद होना चाहिए, ये रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के आपके प्रमुख बने हैं, है ना, याद है कि नहीं? याद है ना? और जनार्दन प्रसाद जी की बात करें, ये एएसआई के प्रमुख बने हैं, एएसआई के प्रमुख बने हैं। अब आपके पास दो ऑप्शन बचते हैं, एक बचते हैं संजय कुमार अग्रवाल जी और दूसरे बचते हैं आपके प्रवीण श्रीवास्तव जी। तो आपके पास क्या आंसर आएगा जरा बताओ।
है ना। रवि सिन्हा जी के बारे में मैंने बताया, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के हैं। जनार्दन प्रसाद जी के बारे में मैंने बताया, जीएसआई यानी भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण विभाग से हैं। और आपके केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं कौन? केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं आपके कौन? प्रवीण श्रीवास्तव जी। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं भाई आपके? ये बने हैं आपके प्रवीण श्रीवास्तव जी। आगे की तरफ बात करते हुए देख लेते हैं, भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे हाल ही में किस देश की यात्रा पर गए हैं? तो ये बेसिकली आपके दो दिवसीय यात्रा पे गए हैं, दो दिवसीय यात्रा पे गए हैं। और कौन से देश में गए हैं? यूक्रेन, रूस, अमेरिका, यूके। देखो यूक्रेन में आपका युद्ध चल रहा है, भारत ऐसी जगह पे अपने किसी सेना प्रमुख को नहीं भेजेगा ताकि रशिया को थोड़ा बुरा लग जाए। रही बात रशिया की, तो सेम गोज विद अमेरिका, कहीं अमेरिका को बुरा ना लग जाए इसलिए अपना कोई प्रमुख नहीं भेजेगा। और अमेरिका के अंदर नहीं भेजेगा क्योंकि अभी तो खैर अमेरिका को कोई युद्ध नहीं चल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं अमेरिका इसका आंसर नहीं है, यूके इसका आंसर हो जाएगा। यूके क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके पास। कौन हो जाएगा भाई? यूके आपके लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर यूके की बात करें तो यूके में आपके इस समय प्रधानमंत्री कौन है भाई? यूके में आपके प्रधानमंत्री हैं ऋषि सुनक जी। और आपका जो साथ ही साथ में आपके यहाँ के पुराने प्रधानमंत्री हुआ करते थे वो थे बोरिस जॉनसन। उसके बाद जो आई थी वो आई थी लिज ट्रस। लिज ट्रस बहुत जल्द ही आके चली जाने वाली महिलाओं के नाम में नाम में भी आती है। लिज ट्रस का नाम जो आता है, है ना, कि बहुत जल्दी आई थी फिर उसके बाद जल्दी ही चली गई। क्लियर बात है। और अगर हम लोग बात करें भारत के और इनके युद्ध अभ्यासों की, तो आपका इंद्रधनुष, अजय वॉरियर और कोणार्क आपका क्या हो जाएगा, इनके कुछ प्रमुख युद्धाभ्यास हो जाएँगे, है ना। अगर सेना की बात हो रही है तो युद्धाभ्यास की चर्चा हो, सेना की बात हो रही है युद्धाभ्यास की चर्चा ना हो तो ऐसा कैसे हो सकता है। अजय वॉरियर, अजय वॉरियर, कोणार्क, ठीक है, अजय वॉरियर, कोणार्क, ये आपके क्या हो जाएँगे, कहीं ना कहीं इसके कहीं ना कहीं इसके युद्धाभ्यास हो जाएँगे, है ना। कौन कौन से तीन युद्धाभ्यास जो प्रमुख हैं आपके लिए वो है, अच्छा तीसरा नहीं लिखे हैं, इंद्रधनुष, ठीक है, इंद्रधनुष, इंद्रधनुष जो है वो आपका हो जाएगा युद्धाभ्यास जो तीनों का है। अगर हम लोग बात करें भारत के पहले सीडीएस की, भारत के पहले सीडीएस की, chief of defence staff, Bharat के पहले सीडीएस कौन थे, वो आपके हो जाएँगे आपके कौन, जरा आंसर बताओ, विपिन रावत जी। ठीक है, विपिन रावत जी। और कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ कि आपके अभी वर्तमान में सीडीएस कौन है, या यूं कहें दूसरे सीडीएस कौन है, क्या उनका नाम आ से शुरू होता है? चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। और ये एक बार बता दें आपको फॉर the fact कि यूक्रेन जो है, यूक्रेन के ही राष्ट्रपति भवन में जो आपका ऑस्कर विजेता गाना है भारत की तरफ से नाटू नाटू, उसी के यूक्रेन के ही राष्ट्रपति भवन में उसकी शूटिंग हुई थी। आगे बढ़ते हुए देख लेते हैं ब्रिक्स स्टार्टअप फोरम किस देश के द्वारा लॉन्च किया जाएगा। तो सबसे पहली बात दोबारा एक बार याद कर लो, ब्रिक्स ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका, ये आपके पांच देश हो जाएंगे जो आपके क्या हैं, आपके कहीं ना कहीं ब्रिक्स से संबंधित हैं। क्लियर बात है, ब्रिक्स से संबंधित हैं। और ब्रिक्स में अभी बेसिकली क्या हो रहा है, ब्रिक्स की तरफ से आपकी करेंसी निकाले जाने की बात हो रही है जो कहीं ना कहीं यूएसडी यानी यूएस डॉलर को डोमिनेट करने की बात कर रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ब्रिक्स स्टार्टअप फोरम अभी बेसिकली आपको पता होगा आपके वाणिज्य मंत्री, वाणिज्य मंत्री वहां पे गए थे, क्या नाम है, पीयूष गोयल जी। तो पीयूष गोयल जी गए हैं और पीयूष गोयल जी भारत की तरफ से कुछ काम ना करें। अब ये स्टार्टअप फोरम किससे संबंधित होगा भाई, वाणिज्य से ही संबंधित है। तो आपके पास क्या आंसर हो जाएगा, भारत इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस राज्य की विधानसभा में हाल ही में, अच्छा ये भी एक बात याद रख लो कि इस समय वर्तमान में ब्रिक्स सम्मेलन कहाँ चल रहा है, वो चल रहा है साउथ अफ्रीका के अंदर। ठीक है, साउथ अफ्रीका के अंदर ब्रिक्स सम्मेलन चल रहा है जहां पे पीएम मोदी जाने की बात हो रही है, लेकिन रशिया के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति पुतिन साहब नहीं जा सकते क्योंकि पुतिन साहब के ऊपर ICC international court for criminal ने आपका एक वारंट जारी कर दिया है, जिसने भी आपका आईसीसी के अकॉर्ड के ऊपर हस्ताक्षर किया है वो उनको अगर पुतिन साहब वहां पे जाते हैं तो उनको गिरफ्तार करना उस देश की मजबूरी हो जाएगी। भारत ने खैर ऐसा कोई अकॉर्ड साइन नहीं किया है, लेकिन साउथ अफ्रीका ने ऐसा अकॉर्ड साइन किया है जहां पे आपका अभी हाल ही में आपका क्या कहा जा रहा था कि राष्ट्राध्यक्षों की मीटिंग होने वाली है। जैसे अभी आपका सितंबर वगैरह, सितंबर में आपका कहीं ना कहीं भारत में भी आपका राष्ट्राध्यक्षों की मीटिंग होने वाली है, तो आप सोच सकते हैं कितने बड़े लेवल की मीटिंग होगी। खैर, किस राज्य की विधानसभा ने हाल ही में सम्मान समान नागरिक संहिता के विरोध में एक प्रस्ताव पा, पास किया है? तो आपको याद होगा यूसीसी के ऊपर बवाल मच रहा है कि भाई हमारी धार्मिक स्वतंत्रता हानि हो जाएगी। तो आपको याद होना चाहिए कि अनुच्छेद 25 में, अनुच्छेद 25 में भारत के आपका क्या दिया गया है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, है ना, यही दिया गया है ना, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार कहां दिया गया भाई? ये आपका दिया गया है अनुच्छेद 25 में। तो इसी के खिलाफ ऐसा माना जा रहा है कि ये जो यूसीसी आ रहा है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, यानी संयुक्त, <clears throat> हिंदी वाला भी दिमाग से उतर रहा है, ठीक है, चलो अभी आ जाएगा। बाकी अभी यूसीसी की बात करें, यूनिफॉर्म सिविल कोड है ना, संयुक्त ना, अभी याद आ जाएगा तो बताते हैं अभी, ठीक है। समान नागरिक संहिता, देखो सामने लिखा है, मैं याद कर रहा हूँ, समान नागरिक संहिता, संयुक्त से मैं कंफ्यूज हो रहा था, क्लियर, चलो कोई बात नहीं, होता है। और समान नागरिक संहिता के एक प्रस्ताव पास किया है जो आपका क्या कर रहा है, यूसीसी यानी समान नागरिक संहिता को रद्द कर देगा। सीधी सी बात है, केरल के अंदर ऐसा हुआ है। केरल की बात करें, पिनाराई विजयन जी यहाँ के क्या है, पिनाराई विजयन जी, विजयन यहाँ के क्या है, सीएम साहब है, और इन्होंने ये पेश, बिल पास करते हुए आपका मंजूरी दे दी है कि भाई हम इसके खिलाफ हैं। क्लियर बात है। चल, पिनाराई विजयन जी क्या है आपके, सीएम साहब हैं। क्लियर। अगर हम लोग केरल की और भी बात कर लें तो केरल से हमें कुछ चीजें और भी समझ में आती हैं। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के क्या हैं, राज्यपाल हैं। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के राज्यपाल हैं। अगर उसके बाद बात करें, संविधान साक्षर जिला भी है यहाँ पे, है ना, संविधान साक्षर जिला भी है। उसके बाद की अगर हम लोग बात करें, यही एक वो प्रदेश है जहां पे आप, जहां पे आपका साक्षरता दर हाई है, साक्षरता दर क्या है, उच्च है। उसके बाद यही वो आपका प्रदेश है जहां पे आपका पहला जल बजट लेके आया गया, पहला जल बजट लेके आया गया। यही वो प्रदेश है जहां पे आपका क्या है, वन पंचायत वन प्लेग्राउंड की नीति लाई गई, वन पंचायत वन प्लेग्राउंड की नीति लाई गई। क्लियर बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर से आपको याद दिला दूं, आईआरबी जीडी का बैच, अगर आप आईआरबी की तैयारी कर रहे हैं, आईआरबी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, तो एक सौ निन्यानवे रुपए आपके लिए ज्यादा महंगी कीमत नहीं है। ज्वाइन कर लो दोस्त, लेकिन पीएसटी पीएमटी की तैयारी लगातार करते रहना, क्योंकि यही आपको सिलेक्शन दिलाएगा। बाकी हम तो अपनी तरफ से पूरा आश्वस्त हैं कि आपको इतना तैयार कर देंगे कि आपका पेपर बाहर नहीं जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वन डबल नाइन आपको ज्वाइन करना चाहिए। बाकी आगे बढ़ते हुए देखते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में आज दो क्वेश्चन हो गए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के।
सौ छक्के पूरे करने वाले संयुक्त रूप में, रूप से दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज कौन बने हैं? संयुक्त रूप से दूसरे सबसे तेज मतलब सेम टू सेम, यानी 49 49 मैच में इन्होंने भी बनाया है और वेस्ट इंडीज के एक खिलाड़ी हैं जिन्होंने भी 49 मैच लिए थे और 42 पारी बेसिकली कहा जाए उन्होंने इतने मैच पारियां ली थी आपका 100 छक्के पूरे करने वाले। तो वर्तमान में विराट कोहली तो मैच खेल नहीं रहे तो इसलिए करंट में ये घुसेंगे नहीं। बाबर आजम की बात करें, ये आपका इस समय आपका टी ट्वेंटी लीग खेल रहे हैं। रोहित शर्मा भी इस समय नहीं खेल रहे हैं, तो सूर्य कुमार यादव जी आपके क्या हो जाएंगे, राइट आंसर हो जाएंगे सूर्या दादा यानी स्काई। क्लियर बात है, स्काई आपके लिए राइट आंसर हो जाएंगे। आगे बढ़ते हुए वनडे वर्ल्ड कप 2023 के संशोधित शेड्यूल के अनुसार भारत और पाकिस्तान का मैच कब कराया जाएगा, है ना। भारत और पाकिस्तान के मैच की बात हो रही है तो भारत और पाकिस्तान का मैच कब कराया जाएगा? तो वनडे वर्ल्ड कप की अगर हम लोग बात कर रहे थे तो संशोधित शेड्यूल की बात कर रहे थे। पहले बेसिकली कब होना था? 15 अक्टूबर में होना था और 15 अक्टूबर में होना था तो अब क्या हो गया, बेसिकली 15 अक्टूबर को जो गुजरात गवर्नमेंट थी या गुजरात पुलिस थी, उन्होंने कहा देखिए ऐसा है साहब कि 15 तारीख से हो रही शुरू नवरात्र, और गुजरात में नवरात्र माने सब कुछ होता है बेसिकली, और वहां पे बहुत हैवी लेवल पे आपका ये पर्व मनाया जाता है। तो आपका इस तारीख को तो हम आपके लिए कुछ काम नहीं कर पाएंगे, माफी चाहते हैं, तो आप रीशेड्यूल कर लो। तो बीसीसीआई को भी मानना पड़ा आपका, और जिन्होंने भी लाखों लाखों रुपए में आपका होटल बुक किए थे 15 तारीख के लिए, टिकट सोची थी भाई टिकट आए तो आए, छोड़ो उससे पहले मैं होटल्स बुक कर लेता हूं, अपना मजे से हम लोग रहेंगे 15 तारीख के दिन। आपको पता है एक फाइव स्टार होटल की कीमत डेढ़ डेढ़ दो दो लाख रुपए तक पहुंच गई थी आपका, सिर्फ इस बात को लेकर कि भारत और पाकिस्तान का मैच हो रहा है। तो आप सोच सकते हैं कितनी वेल्थ जनरेट हुई होगी, और अब फिर भी होगी अभी भी वेल्थ जनरेट, क्योंकि अब अब तो दो दिन की वेल्थ जनरेट हो रही है कहीं ना कहीं, क्योंकि लोगों ने चौदह तारीख पंद्रह तारीख का प्लान किया था तो उससे पहले एक दिन अब जाएंगे, और अब जब एक दिन पहले जाएंगे तो सोच सकते हैं उस क्षेत्र में वो दो दिन कम से कम रहकर आएंगे। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 14 अक्टूबर, एक दिन पहले ही शिफ्ट कर दिया गया है। बाकी आठ मैचेस के शेड्यूल में भी चेंज किया है, अगर आपको टिकट खरीदना है तो आप उस हिसाब से उस शेड्यूल को चेक कर सकते हो। बाकी टीवी पे देखो ज्यादा अच्छा रहता है। यूनेस्को ने किस शहर को खतरे में पड़े विश्व धरोहर केंद्र की सूची में जोड़ने का सुझाव दिया है, या यूं कहें जोड़ ही लिया है।
क्योंकि उसका सुझाव यानी उसका आ, मैं कहते हैं ना जो महिष्मती की रानी थी, नाम नहीं याद आ रहा, तो वो क्या उनका आ, मेरा वचन ही शासन वाला, ठीक है, वही वही वाला सीन है। यूनेस्को की बात करें, यूनेस्को भारत के अंदर अभी हम लोग अगले दिन जब स्टैटिक जीके की क्लास लेंगे, आज तो खैर हिंदी की क्लास हम लोग लेंगे, तो हिंदी की क्लास में जरूर से जरूर जुड़िएगा हमारे साथ। यूनेस्को की मर्जी रहती है, यूनेस्को जब जो करना चाहे वो करता है। तो यूनेस्को आपका क्या कर रहा है, आपका वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित करता है और उसी में आपका संकट में पड़े विश्व धरोहर केंद्र की घोषित करता है। देखो बामियान जो है उसको पहले घोषित कर चुका है, है ना, कहाँ पे है, अफगानिस्तान में है बामियान बुद्धा, जिसको आपके तालिबान ने बम लगा के उड़ा दिया था। पुराना यरूशलेम है ना, जेरूसलम बोलते हैं वर्तमान में जिसको, है ना, वेनिस वियना सिटी सेंटर। तो वेनिस जो सिटी है ये आपका क्या है, कहीं ना कहीं ये अब संकटग्रस्त सिटी है, कहीं ना कहीं इसके ऊपर संकट मंडरा रहा है। तो ये आपकी क्लास थी जहां पे आपको इतने सारे क्लास टॉपिक्स मिले पढ़ने के लिए। फाइव डबल नाइन में पेट का बैच दोस्त जरूर से जरूर ज्वाइन करो, क्योंकि आपकी तैयारी ना तभी होगी जब आप कहीं ना कहीं सही संस्था के साथ जुड़ेंगे। और मैं इस चीज की पक्की गारंटी लेता हूं कि आप सही संस्था के साथ हैं, और सही संस्था के साथ होने का मतलब है गारंटीड सिलेक्शन। तो ठीक है, धन्यवाद आप सभी का मेरे साथ जुड़े रहने के लिए, आप सभी का हृदय से आभार। बने रहिए Vardhanam Academy के साथ, क्योंकि अब मंजिल दूर नहीं।